हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेज वाईटी में। आज से हम uksssc के labassistant और पर्यावरण परिवेक्षक के लिए भौतिकी की NCERT based chapter wise MCQ शुरू कर रहे हैं, जिसमें कि हम पहला चैप्टर आज क्लास इलेवेंथ का करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है कि सूर्य केंद्रीय सिद्धांत किसने दिया? Option A Carl Anderson, option B Nicolaus Copernicus, option C Galileo या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B Nicolaus Copernicus. Nicolaus Copernicus ने सूर्य केंद्रीय सिद्धांत की दिया था। दूसरा क्वेश्चन है कि पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? Option A Carl Anderson, option B Michael Faraday, option C Albert Einstein या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो पॉजिट्रॉन की खोज की थी कार्ल एंडरसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? पहला, जड़त्व का नियम गैलीलियो ने दिया था। ऑप्शन बी प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइगेंस ने दिया है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम माइकल फैराडे ने दिए हैं या ऑप्शन डी प्रकाश विद्युत प्रभाव न्यूटन ने दिया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है प्रकाश वैद्युत प्रभाव। प्रकाश वैद्युत प्रभाव न्यूटन ने नहीं बल्कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से हमको ये बताना है कि ऊष्मा गतिकी के नियम का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन ए भाप का इंजन, ऑप्शन बी रॉकेट नोदन, ऑप्शन सी लाइट का जलना या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ऊष्मा गति के नियम से नियम का उदाहरण है भाप का इंजन। भाप का इंजन जो होता है वो ऊष्मा गति के नियम पर कार्य करता है। अब इस चैप्टर में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिए गए हैं, जैसे कि आर्किमिडीज ने उत्प्लावन के नियम और उत्प्रेरक उत्तोलक का नियम दिया था। गैलीलियो गैलीली ने जड़त्व का नियम दिया था। क्रिश्चियन हाइगेंस ने प्रकाश का तरंग सिद्धांत दिया था। आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम और गति के नियम और परावर्ती दूरदर्शक की खोज की थी। माइकल फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम दिए थे। जेम्स कार्ल मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय सिद्धांत, प्रकाश एक वैद्युत चुंबकीय तरंग का आविष्कार किया था। हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज ने विद्युत चुंबकीय तरंगे, जगदीश चंद्र बोस ने अति लघु रेडियो तरंगों की खोज की थी। डब्ल्यू के रोजन ने एक्स किरणें की खोज की। जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की। मैरी मैडम क्यूरी ने रेडियम तथा पोलोनियम की खोज की और प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता का सिद्धांत भी इन्होंने दिया था। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने प्रकाश वैद्युत नियम और सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। इसमें कुछ और अन्य तत्व थे, जैसे कि ऊष्मा गति के नियम पर भाप का इंजन कार्य करता है। तो नाभिकीय रिएक्टर है, उसमें नियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है। रेडियो तथा टेलीविज़न जो होते हैं उसमें विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन, संचरण, संसूचन होता है। जो कंप्यूटर है उस उसमें अंकीय तर्क होता है। अति उच्च चुंबकीय क्षेत्रों का उत्पादन, अतिचालकता, लेजर में विकिरणों के उद्दीपन से उत्सर्जन द्वारा प्रकाश का प्रवर्धन। जो रॉकेट नोदन है वो न्यूटन के गति के नियम के अनुसार कार्य करता है। जो विद्युत जनित्र है वो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। विद्युत जनित्र है वो है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे। तो जल विद्युत शक्ति है वो किस पे कार्य करती है? गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण जब होता है तो उसमें जल विद्युत शक्ति उत्पन्न होती है। जो वायुयान है वो तरल गतिकों की तरल गतिकों में बर्नौली के सिद्धांत पर कार्य करता है। कण त्वरित त्वरित्र ये विद्युत चुंबकीय क्षेत्रों के आवेश कण की गति। जो सोनार होते हैं वो पराश्रव्य तरंगों के परावर्तन के कारण पर कार्य करते हैं। जब पराश्रव्य तरंगें परावर्तित होकर वापस सोनार में आती हैं तो इससे हमको किसी किसी चीज़ की गहराई या दूरी का पता चलता है कि जो प्रका जो प्रकाशीय प्रकाशिक रेशे हैं वो पूर्ण आंशिक परावर्तन के नियम पर कार्य करते हैं। अपवर्ती आवरण तनु फिल्म प्रकाशीय व्यतिकरण पर कार्य करता है। जो इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति होती है वो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखी जा सकती है। प्रकाश विद्युत सेल प्रकाश विद्युत प्रभाव पर कार्य करता है। संलयन और परीक्षण रिएक्टर यानी कि टोकामैक प्लाज्मा का चुंबकीय प्रतिरोध है। बृहत मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप ये कॉस्मिक रेडियो किरणों का संसूचन करता है। और जो बोस आइंस्टाइन दाब है वो लेजर पुंजों तथा चुंबकीय क्षेत्र द्वारा परमाणुओं का प्रग्रहण तथा शीतलन पर कार्य करता है।
तो ये था पूरा एनसीईआरटी इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर। आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप ऐसी ही और वीडियो देखना चाहते हैं।